नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज इन्वेस्ट करो कल आराम करो कंसेप्ट के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले IT sector के स्टॉक के बारे में जिसका नाम है HCL Technologies। तो यहाँ पे HCL Technologies के लिए बहुत ही बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है। जो भी न्यूज़ है HCL Technologies as well as जो भी IT sector है उनको बहुत ही बड़ा फायदा करके दे सकते हैं। तो क्या न्यूज़ है पूरे डिटेल में स्टडी करने वाले, लेकिन वीडियो के स्टार्ट में Disclaimer, कोई भी स्टॉक लेते तो खुद का स्टडी और एनालिसिस जरूर कीजिए, उसके बाद बाय और सेल का डिसीजन ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए कोई भी स्टॉक रहता है एक या दो साल में मल्टी बैगर नहीं होगा। For the example S R F limited, इसके जो लॉन्ग टर्म के रिटर्न है लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार परसेंट के रिटर्न दे लॉन्ग टर्म के जर्नी में। क्या कंपनी ने एक या दो साल में रिटर्न दे? नहीं। तो कंपनी ने जो रिटर्न दे लगभग पंद्रह साल के बाद रिटर्न दे, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक देख सकते कोई भी रिटर्न नहीं थे, लेकिन 2016 के बाद ऐसे कंपनी ने बहुत ही तगड़े रिटर्न दे। क्या कंपनी एक साथ भागी? नहीं। तो स्टॉक जो है यहाँ पे गिरा था, यहाँ पे भी गिरा था, यहाँ पे गिरा है, यहाँ पे भी गिरा है। तो कभी ना कभी कोई भी स्टॉक लीजिए यहाँ पे थोड़ा बहुत गिरता ही रहता है। सेम यहाँ पे HCL Technology के रिटर्न चेक कर सकते हैं, 800% के रिटर्न दे लॉन्ग टर्म के जर्नी में। इसके अलावा कंपनी ने बोनस दिया है, डिविडेंड दिया है। तो जिसने भी लॉन्ग टर्म से होल्ड करके रखा है उसको बहुत ही बड़ा फायदा हुआ है। तो सेम यहाँ पे देख सकते हैं जो कंपनी का स्टॉक है 2009 में भी गिरा था, 2015 में भी गिरा था, 2020 में भी गिरा था कोविड के टाइम पे, अभी भी अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 15 से 20% स्टॉक गिर गए। तो स्टॉक कभी भी वन साइडेड नहीं भागेगा, ऊपर नीचे करके आगे बढ़ते हैं, वही एक अच्छा रहता है। अगर कोई भी स्टॉक ऊपर नीचे करके आगे जाता है तो स्टॉक आपको बहुत ही बड़ा रिटर्न बना के दे सकते हैं आने वाले समय में। ये तो होगा स्टॉक के बारे में। जो कंपनी का बिजनेस के यहाँ पे कंपनी काम करते हैं IT sector में, आप लोगों को पता रहेगा दिग्गज कौन है, टीसीएस है, उसके बाद इन्फोसिस है, थर्ड नंबर पे HCL Technology है और फोर्थ नंबर पे विप्रो है। तो आगे जाके जो HCL Technology है यहाँ पे इन्फोसिस को भी बीट कर सकता है, क्योंकि इनके जो मेन बिजनेस में बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल है, क्योंकि जो स्टॉक का प्राइस अभी भी उसकी जर्नी स्टार्ट हुए, तो जो HCL Technology का स्टॉक है आगे जाके इन्फोसिस को भी यहाँ पे बीट कर सकता है, इतनी उसमें ताकत है। तो ये तो हो गया कंपनी के बारे में, स्टॉक के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, यहाँ पे शेयर होल्डर पैटर्न। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्रमोटर होल्डिंग कितने, 60% से ज़्यादा है। फॉरेन इन्वेस्टर कितने, लगभग 17% के आसपास है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर कितने, 16% के आसपास डोमेस्टिक इन्वेस्टर है। दे, देखा जाए तो प्रमोटर और यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर बहुत ही ज़्यादा पैसा लगा रहा है इस कंपनी में, तो बहुत ही अच्छा साइन रहता है, क्योंकि कंपनी के ओनर अगर कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते तो कोई भी कंपनी के लिए एक अच्छा साइन माना जाता है। ये तो हो गया यहाँ पे शेयर होल्डर पैटर्न के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस। कंपनी के पास रिजर्व एंड सरप्लस बहुत ही तगड़े, 2022 के डेटा के हिसाब से। आप लोग देख सकते हैं फोर्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास रिजर्व कंपनी के पास है। मतलब कंपनी आने वाले समय में बोनस और यहाँ पे डिविडेंड तगड़ा देने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि जिस कंपनी के पास ज़्यादा रिजर्व रहते वो कंपनी आने वाले समय में बोनस और बायबैक देने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा रहते हैं। ये तो हो गया कंपनी के रिजर्व के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, कर्जे के ऊपर, सॉरी कंपनी के ऊपर कर्जे कितना है। यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए कर्जा है सिर्फ 164 करोड़ के आसपास है और शॉर्ट टर्म के लिए 62 करोड़ के आसपास कर्जा है। देखा जाए तो जो कंपनी का कर्जा है ना के बराबर वो बोल सकते हैं, क्योंकि जो कंपनी का मार्केट कैप बहुत ही बड़ा मार्केट कैप है, लगभग तीन लाख करोड़ के आसपास मार्केट कैप है और कंपनी के ऊपर जो कर्जा है बहुत ही छोटा कर्जा बोल सकते हैं। और जो नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नेट प्रॉफिट। कंपनी का नेट प्रॉफिट चेक कर सकते हैं, यहाँ पे लगातार बढ़ रहा है। 2020 में लगभग 8,900 करोड़ के आसपास था, 2021 में थोड़ा बहुत कम हो गए, 8,700 हो गए और 2022 में तो लगभग कंपनी को 10,800 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ। अगर कोई कंपनी यहाँ पे नेट प्रॉफिट को लगातार बढ़ रहा है तो आने वाले समय में ऐसे स्टॉक बहुत ही ज़्यादा भागते हैं। ये तो हो गया नेट प्रॉफिट के बारे में। तो आज की breaking news के, जैसे कि आप लोगों को पता रहेगा यूएस में इन्फ्लेशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया था, लगभग 9% से ज़्यादा इन्फ्लेशन का रेट हो गया था। इसके से जो बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे कि टीसीएस है, एचसीएल है, इन्फोसिस है, इन कंपनियों के लिए बिजनेस करना बहुत ही बड़ी दिक्कतें हो रही थी। तो यहाँ पे यूएस ने एक बहुत ही बड़ा शानदार रिपोर्ट पेश किया है यहाँ पे फ्राइडे के दिन। तो यहाँ पे बोला गया जो यूएस का इन्फ्लेशन रेट है यहाँ पे बहुत ही कम हुआ है, ऐसा एक न्यूज़ है। जैसे कि जो पिछले मंथ में यूएस का इन्फ्लेशन रेट क्या था, लगभग 8.2% के आसपास था, वो चेंज हो गया अक्टूबर मंथ में कितना हो गया यहाँ पे 7.7% के आसपास हो गया। देखा जाए तो जो यूएस इन्फ्लेशन का जो रेट है 0.5% के आसपास कम हुआ है। बहुत ही शानदार न्यूज़ है। इसके से यूएस में जो यहाँ पे नैस्डैक में बहुत ही बड़ी तेजी आई थी। इसके से आपने देखा रहेगा इंडियन स्टॉक मार्केट में भी यहाँ पे फ्राइडे के दिन बहुत ही बड़ी तेजी आई थी। अगर इन पे इन्फ्लेशन बहुत ही कंट्रोल में आता है तो आने वाले समय में आईटी सेक्टर में वापस एक बहुत ही बड़ा बूम आ सकता है। तो ये तो था आज का breaking news. तो वीडियो के अंत में वीडियो क्वेश्चन ये रहेगा कि जो क्या एक रुपये का, एक हज़ार रुपये का स्टॉक है आगे जाके पाँच हज़ार रुपये के ऊपर जा सकता है कि नहीं। देखिए होने के लिए स्टॉक मार्केट में कुछ हो सकता है, पाँच क्या पचास हज़ार रुपये के ऊपर जा सकते हैं, लेकिन आपको टाइम देना पड़ेगा। उसके साथ क्या करना पड़ेगा, आपको quarter to quarter result check करने पड़ेंगे और यहाँ पे न्यूज़ को ट्रैक करना पड़ेगा। अगर आप तीन चीज़ें करते और लॉन्ग टर्म के लिए प्लेयर बनते तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट स्टॉक से बहुत ही ज़्यादा पैसा बन सकता है। ये तो था आज का breaking news. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।